Welcome to Avyan IAS Academy. I am Vedveer and we are preparing for UGC-NET Commerce and Management. And uh, apart from that, we also preparing for PGT Commerce also and uh, its related exam also, right? तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने कंपनी और कॉर्पोरेट अकाउंट का स्टार्ट किया था। तो इससे प्रीवियस वीडियो जिन इससे पहले वाली वीडियो जिन लोगों ने नहीं देखी है वो हमारे प्रीवियस वीडियो और उससे रिलेटेड जो भी यूनिट्स हमारी अपलोड हो चुकी हैं उनको ज़रूर देखें ताकि इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट हैं वो आपके क्लियर हो सकें। तो इससे पहले वाली जो क्लास थी हमारी उसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था कि कंपनी क्या होती है, कंपनी के फीचर क्या होते हैं, कंपनी अपने जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं वो कैसे प्रिपेयर करती है और उसके जो रिलेटेड फीचर्स थे वो हम लोगों ने डिस्कस किए थे और उसमें डिस्कस किया था कि types of what are the various types of companies, ठीक है, उसमें आपकी जो कैपिटल होती है वो क्या होती है, इसके बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो उससे आगे की जो क्लास है वो हम लोग आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। टॉपिक मैंने आपको ऑलरेडी प्रीवियस क्लास में बता ही दिया था, जिसमें हम लोगों ने बताया था कि आज की जो क्लास हमारी रहेगी वो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के ऊपर रहेगी और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। इसमें से आपके दो नंबर का क्वेश्चन एक ज़रूर आने वाला है एग्जाम में, ठीक है, उससे रिलेटेड वो चीज़ जो है वो हम लोग आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के ऊपर कि भाई हमारी जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है वो कैसे कैसे होती है, कंपनी अपने जो share है वो किस तरीके से इशू करती है। चलिए, तो यूनिट चल रही है हमारी कौन सी, अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग, किस चीज़ के लिए, UGC NET commerce management and PGT commerce. तो हमारे कॉमर्स से रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स हैं उन सब के लिए ये वाली जो यूनिट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट है और एक वेटेज वाली यूनिट है। आप इस यूनिट को स्किप नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसके बिना कभी भी कम से कम आठ से दस बारह क्वेश्चन आपके इस वाली यूनिट में से आपको कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पे आपको मिल ही जाएंगे। तो आप इस वाली यूनिट को बिल्कुल भी स्किप ना करें और इससे रिलेटेड जो जितने भी कॉन्सेप्ट है वो सारे कॉन्सेप्ट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए हम बात कर रहे हैं किस चीज़ के बारे में, corporate accounting और कंपनी अकाउंटिंग के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, ओके। तो हम जो है यहाँ पर बात करेंगे कंपनी की जो अकाउंटिंग एडजस्टमेंट है वो किस तरीके से होती है और कैसे कैसे कंपनी अपने जो शेयर्स हैं उनकी डीलिंग करती है। तो हम यहाँ पर बात करेंगे कि कंपनी जब भी अपने share को इशू करती है तो वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस में करती है। किस किस तरीके से share कंपनी इशू करती है, पहले आपकी एप्लीकेशन में वो करेगी, बात करेगी, अप्लाई जब आप share करोगे तो उस टाइम पे आपको कुछ पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। तो share के साथ में जो आपने पैसा दिया that is your application, ठीक है। एप्लीकेशन के बाद कंपनी क्या बोलेगी, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था अंडर सब्सक्रिप्शन, ओवर सब्सक्रिप्शन, वो सारा आपका यहीं पर आ जाएगा। मान लो कंपनी ने फाइव थाउजेंड जो है उसके लिए अप्लाई करवाया, या कंपनी ने बोला कि भाई हमारी इतनी सीटें हैं या इतने शेयर्स हैं, ठीक है, फाइव थाउजेंड शेयर्स हमारे हैं, हर share की वैल्यू आपकी हंड्रेड रुपीज़ है। नहीं ज़्यादा हो गया आपका, ठीक है। तो फाइव लाख के लिए कंपनी ने वो करा। अब हो सकता है कि ज़्यादा उसके लिए अप्लाई कर दें लोग, ठीक है, फाइव थाउजेंड की जगह लोगों ने सेवन थाउजेंड पीपल्स ने अप्लाई कर दिया, ठीक है, या हो सकता है कि थ्री थाउजेंड पीपल्स ने अप्लाई किया। तो ये केस हो गया आपका अंडर सब्सक्रिप्शन का और ये केस हो गया आपका ओवर सब्सक्रिप्शन का, ठीक है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन में कंपनी को पता चल जाता है it is a case of under subscription और it is a case of over subscription, ठीक है। तो कंपनी क्या करेगी कि ये जो चीज़ है वो कंपनी कर लेगी अपनी। उसके बाद कंपनी क्या करेगी, अपना देखेगी कि भाई सेवन थाउजेंड है, सेवन थाउजेंड में मुझे फाइव थाउजेंड को वो करना पड़ेगा, सीट्स कंपनी अलॉट करेगी। तो ठीक है, कंपनी रेशो बनाएगी और बोलेगी कि भैया इसको हम बोलते हैं प्रो राटा अलॉटमेंट। कंपनी एक प्रो राटा बेसिस पे कंपनी अलॉटमेंट करती है, एक स्कीम बनाएगी कंपनी कि जो है जितने हमारे शेयर्स है कितने लोगों ने कितने उसके लिए अप्लाई करा, तो वो सारा सिस्टम हमारा आता है, उसको बोलते हैं प्रो राटा अलॉटमेंट, ठीक है। कंपनी ने अलॉटमेंट करा, सेवन थाउजेंड में से फाइव थाउजेंड को अलॉटमेंट कर दिया, बाकी लोगों का पैसा कंपनी क्या करेगी, वापस भेज देगी, उनको बोल दोगे भैया ये आपका पैसा था, वी आर एक्सट्रीमली सॉरी, हम आपको सीट्स नहीं दे पाए, अगर रिफंडेबल है तो, अगर रिफंडेबल नहीं है तो कंपनी उसको बोल देगी कि भैया ये चीज़ आपकी रहेंगी, ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इसमें रहेंगी, ठीक है। उसके बाद कंपनी जो पैसा मंगाएगी, कंपनी ने पैसा मंगाया, जो पैसा मंगाया वो आपका हो सकता है कंपनी सब्सिक्वेंट कॉल में मंगाए, या फर्स्ट एंड फाइनल कॉल एक ही साथ कंपनी मंगा ले, या कब पहले कंपनी ने फर्स्ट कॉल मंगाई, फिर सेकंड कॉल मंगाई, फिर फाइनल कॉल मंगाई है। ये डिपेंड करता है कंपनी को कैसे कैसे पैसे की रिक्वायरमेंट है, तो उसके हिसाब से कंपनी जो क्या करेगी अपने शेयर्स इशू कर देगी, ठीक है। तो इसमें मान लो सौ रुपये का share है, तो कंपनी हो सकता है कि दस रुपये यहाँ पर मंगाए, दस रुपये यहाँ पर मंगाए, बीस हो गए, बीस में से चालीस रुपये कंपनी ने यहाँ मंगाए, साठ और चालीस कंपनी ने यहाँ मंगा लिए, ठीक है। तो उसके हिसाब से कंपनी, वो कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है कंपनी किस तरीके से करती है, ठीक है। अब इसमें भी आपकी तीन कैटेगरी आती है, पार, प्रीमियम और डिस्काउंट। पार का मतलब होता है हंड्रेड का share आपने हंड्रेड में ही करा है, दैट इज कॉल्ड पार, मतलब फेस वैल्यू पे ही आपने इशू करा है। प्रीमियम का मतलब होता है हंड्रेड का share आपने प्लस अमाउंट पे किया है, मतलब हंड्रेड का share जो है वो आपका हंड्रेड वाला share आपका वन ट्वेंटी का या प्रीमियम आपका एड ऑन होके जाएगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे, ठीक है, तो वो प्रीमियम जाएगा और इससे share आपका कम जाता है तो उसको हम क्या बोलेंगे, जैसे मान लो नाइन्टी का गया तो वो आपका डिस्काउंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ को हम जो वो अपने हिसाब से जो वो इसको देखेंगे कि पार है, प्रीमियम है, डिस्काउंट है, तो उसके हिसाब से कंपनी अपनी जो वो अकाउंटिंग एडजस्टमेंट करती है। तो ये आपके स्टेजेस हो गए और ये आपके उसके फेस वैल्यू के हिसाब से कंपनी जो वो प्रीमियम पे देगी, डिस्काउंट पे देगी या पार पे देगी, उसके हिसाब से कंपनी जो क्या कर लेगी, अपना जो share को इशू करेगी। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे अकाउंटिंग एडजस्टमेंट की कि कंपनी कैसे कैसे अकाउंटिंग एडजस्टमेंट करेगी, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कंपनी कैसे कैसे करेगी, तो उस चीज़ के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। क्या कहता है, on the receipt of application money, जब कंपनी एप्लीकेशन मनी रिसीव करेगी, मैंने आपको बताया कि सबसे पहले कंपनी क्या करेगी, एप्लीकेशन मनी को रिसीव करेगी, फिर अलॉटमेंट, फिर आपकी कॉल मनी, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाती है। तो इसमें आपने अप्लाई कर दिया, आपने कंपनी को पैसा भेजा, तो वहाँ पे कंपनी ने उस टाइम पे एंट्री करी bank account debit to share application account. आपने कंपनी ने पैसा रिसीव करा तो कंपनी एंट्री करेगी बैंक अकाउंट डेबिट, किस चीज़ का पैसा रिसीव करा है, share एप्लीकेशन अकाउंट, ठीक है। तो जब कंपनी ने share एप्लीकेशन अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर दिया, ये चीज़ आपकी आगे share एप्लीकेशन का पैसा आपने भेज दिया। अब कंपनी एक दूसरी एंट्री पोस्ट करेगी जिसको हम बोलते हैं share application account debit to share capital account, ठीक है। तो जितना कंपनी ने share एप्लीकेशन का वो पैसा था, share एप्लीकेशन का अकाउंट जो है वो कंपनी क्या उसमें कर देगी, वो पैसा आपका चला जाएगा किसमें, share कैपिटल अकाउंट में, ठीक है। मान लो जितना भी पैसा आपका था तो उसके हिसाब से कंपनी ने क्या कर दिया, उसको देख लिया कि भाई कितने कितने पैसे का हमारा कितना कितना अमाउंट बनता है, तो उसके हिसाब से आप अप्लाई कर दोगे। मतलब जितने लोगों ने, जैसे मान लो फाइव थाउजेंड शेयर्स का पैसा था हमारा, दस रुपये मंगाए थे, तो वो हमारा फिफ्टी थाउजेंड के हिसाब से ये एंट्री यहाँ पर हो जाएगी, फिफ्टी थाउजेंड के हिसाब से हमारी यहाँ पर हो जाएगी, ठीक है।
अगर मान लो कंपनी ने क्या करा कि एप्लीकेशन मनी पे ही कंपनी प्रीमियम मंगाती है, कंपनी ने बोला कि भाई हम तो प्रीमियम पे इशू करेंगे और प्रीमियम जो है वो एप्लीकेशन पे ही मंगाएंगे। जनरली कंपनी एप्लीकेशन पे नहीं मंगाती है, बट इन केस अगर कंपनी मंगाती है तो वहाँ पर आप क्या करोगे, share application account debit to share capital account to security premium account. ठीक है, तो उसमें आपका क्या है कि जैसे मान लो जो आपका यहाँ पर जो आपने एंट्री पोस्ट करी थी तो वहाँ पे एक नया अकाउंट और खोल दोगे टू सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट, मतलब जो भी आपका प्रीमियम का जो पैसा आया है वो हमारा यहाँ पर चला जाएगा। ठीक है, तो उसके हिसाब से कंपनी यहाँ पर इसको क्या कर देगी, उसको भेज देगी वापस। ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाती है। When excess of application money is return, तो इसमें क्या हो गया कि भाई आपको पता चल गया कि भाई कितना कितना पैसा आपका था। तो अगर आपने मान लो अलॉटमेंट करने के बाद अगर आपका जो पैसा जो बचा है आपका, वो आप क्या कर दोगे, उनको पैसे को रिटर्न कर दोगे। तो जो पैसा आपने रिटर्न करा था तो इसकी एक रिवर्स एंट्री आप पास करोगे। क्या रिवर्स एंट्री पास करोगे, share application account debit to bank account. ठीक है, तो जब आपके पास पैसा आया तो आपने एंट्री पोस्ट करी bank account debit to share application account, और जब आपने पैसा दिया उनको तो आपने एक एंट्री पोस्ट करी कौन सी, share application account debit to bank account. Is it clear? ठीक है, अब आइए आपकी, अब आगे वाली जो पैसा है उसमें पहले कंपनी ड्यू करेगी कॉल्स को, पहले आपसे मंगाएगी उसके बाद आप रिसीव करेगी। ठीक है, तो पहले उनको ड्यू करेगी उसके बाद कंपनी जो वो आपकी, आपकी जो कॉल्स है उसको रिसीव करेगी। अब मान लो जब कंपनी जो वो ड्यू करेगी तो वहां पे आप एक एंट्री पोस्ट करोगे share allotment account debit to share capital account. ये किस चीज की एंट्री है, ये ड्यू की एंट्री है। ठीक है, और ऐसे ही अगर मान लो कंपनी सिक्योरिटी अपना प्रीमियम मंगा रही है अपना, तो यहाँ पर एक चीज और आ जाएगी, यहाँ पर एक जो है to security premium, to security premium. अगर डिस्काउंट पे कंपनी इशू कर रही है तो यहाँ पर आ जाएगा आपका discount on issue of share, discount on issue of share. ठीक है, मान लो आपका जो, जो भी कंपनी डिस्काउंट दे रही थी, मान लो पाँच रुपए का, दस रुपए का, वो डिस्काउंट आपका यहाँ पर मिल जाएगा। तो डिस्काउंट मतलब कंपनी बता देगी कि भाई कहाँ कहाँ पे आपका डिस्काउंट है, दस रुपए का डिस्काउंट है, पाँच रुपए का डिस्काउंट है, तो वो आप यहाँ पे कर दोगे discount on issue of share. या अगर आपका प्रीमियम है तो प्रीमियम भी कंपनी बता देगी कि भाई हमारा इस स्टेज पे प्रीमियम आया है। अगर बाय डिफॉल्ट है तो वो आप ये मान के चलते कि भाई एप्लीकेशन के बाद जो कंपनी ने अलॉटमेंट मंगाया है उस पर कंपनी मंगाएगी।
ठीक है, तो ये चीज़ आपकी आ गई। तो share allotment account debit, discount on issue of share account debit to secure आपका जो वो शेयर कैपिटल, अगर प्रीमियम है तो आपका टू प्रीमियम आ जाएगा। ठीक है, तो क्योंकि डिस्काउंट जो होता है वो हमारा नुकसान होता है तो इसलिए हम उसको डेबिट करेंगे, प्रीमियम हमारे लिए एडवांटेज होता है, फ़ायदा होता है, तो इसलिए हम उसको क्रेडिट करेंगे। ये चीज़ समझ आ गई? ठीक है, तो यहाँ पर ये जो है इसने क्या बताया, share allotment account debit to share capital account to security premium account. ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाएगी। और अगर आपका शेयर अलॉटमेंट जब आप उनको वो करोगे तो अगर आपने डिस्काउंट पे करा है तो discount on issue of share account debit to share capital account. ठीक है, अगर प्रीमियम है तो वो आपका क्रेडिट हो जाएगा, अगर डिस्काउंट है तो वो आपका डेबिट हो जाएगा। तो उसके हिसाब से आप देख लोगे कि भाई कितना कितना शेयर हमारा बचा है और कितना कितना डिस्काउंट हमारा बचा है। अगर डिस्काउंट है तो वो आपको पता चल जाएगा, जोड़ने से ही पता चल जाएगा, या कंपनी मेंशन कर देगी प्रीमियम का तो कि भाई इतना इतना आपका वो है। अगर मेंशन नहीं करती तो आप जितनी भी कॉल्स हैं कंपनी ये बताएगी एप्लीकेशन पे कितना देना है, अलॉटमेंट पे कितना देना है, फर्स्ट कॉल पे कितना है, फाइनल कॉल पे कितना है, तो उसके हिसाब से आप जोड़ के पता चल जाएगा आपको कि भाई आपको जो शेयर्स हैं वो डिस्काउंट पे है, प्रीमियम पे किस पे, तो उसके हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। ठीक है, ये चीज़ समझ आ गई आपकी। अब मान लो कई बार आपका क्या हुआ कि आपने कुछ एक्स्ट्रा पैसा अपना भेज दिया था एप्लीकेशन पे, कुछ लोगों की मनी जो है वो एडजस्ट हो गई है आपकी अलॉटमेंट में, ठीक है, तो एक्स्ट्रा पैसा आपने भेज दिया था, जितना आपका एप्लीकेशन का था वो एप्लीकेशन में चला गया, बाकी जो पैसा था वो आपका एडजस्टमेंट में चला जाएगा, आपका जो वो अलॉटमेंट में चला जाएगा। तो यहाँ पे एक एडजस्टमेंट एंट्री आप करोगे, share application account debit to share allotment account. Application का पैसा एडजस्ट कर दिया है किसमें, शेयर अलॉटमेंट अकाउंट में, कितने शेयर का कितना पैसा वो आप जो यहाँ पर देख लोगे, कितना आपका जो है ये चीज़ उसमें जो वो आ गई है। ठीक है, यहाँ तक अभी पैसा भी आपका आया नहीं है, वो सिर्फ आपने ड्यू करा है। अगर किसी का एडजस्टमेंट करनी है तो वो आप यहाँ पर एडजस्टमेंट कर लोगे। जैसे किसी पर्सन ने आपका जो था वो शेयर ज़्यादा भिजवा दिए, ठीक है, जिनका एक्सेस था वो हमने वापस कर दिए, और जिनका कम था पैसा वो हम जो वो उसके हिसाब से वो कर लेंगे, या जिन लोगों ने ज़्यादा भिजवा दिया था या जिनको शेयर अलॉट नहीं हुए थे उनको पैसा हमने पहले भिजवा दिया और देख लिया कि भाई कितना कितना पैसा अभी हमारा रहता है। ठीक है, ओके। तो यहाँ पर जब आपको पैसा मिलेगा तो आप क्या एंट्री पोस्ट करोगे, bank account debit to share allotment account. क्योंकि जब आपका एप्लीकेशन आया था तो आपने क्या एंट्री पोस्ट करी थी, bank account debit to share application account. अब आपको पैसा मिल रहा है, पहले आपने ड्यू करी थी share allotment account debit to share capital account, वो आपने ड्यू करा। अब यहाँ पर जो वो आप एंट्री पोस्ट करोगे bank account debit to share allotment account, आपको ये पता चल जाएगा कि शेयर अलॉटमेंट का कितना कितना चीजें आपकी है। When advance money is paid towards the any call together, ये मैंने आपको बताया था calls in advance calls in arrear का मैंने सिस्टम आपको बताया था कि अगर आप एडवांस मनी भेज देते हो तो इससे हमारा बैंक बैलेंस बढ़ जाएगा। आप यही सोचते रह जाओगे ये पैसा किसका आया। मान लो मेरा फाइव थाउजेंड के उस पर जो है।
मेरा जितना भी कॉल्स इन एडवांस मेरा एक्स्ट्रा अमाउंट मेरा आया है, मतलब हंड्रेड शेयर्स मेरे ऐसे थे जिन लोगों ने मुझे जो है ट्वेंटी रुपीज़ के हिसाब से आगे की कॉल भी मुझे भेज दिया, फोर्टी रुपीज़ के हिसाब से आगे की कॉल भी भेज दी, तो ये हो गया मेरा फोर थाउजेंड मेरा ये हो गया और फाइव थाउजेंड तो मेरा था ही था, ठीक है। तो उसके हिसाब से मेरा जो बैंक बैलेंस है वो मेरा अपने उसके हिसाब से बढ़ जाएगा। जैसे फाइव थाउजेंड के हिसाब से जो भी मेरा अमाउंट बनता है दस रुपये के हिसाब से, ठीक है, फाइव थाउजेंड इंटू में टेन फिफ्टी थाउजेंड और ये फोर थाउजेंड आपका ये हो गया, तो बैंक में आपका आएगा फिफ्टी फोर थाउजेंड, ठीक है। तो कॉल्स इन एडवांस आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। कॉल्स इन एरियर होगा तो वो आपका इसमें से यहाँ से घट जाएगा, तो calls in arrear account debit, ठीक है। कॉल्स इन एडवांस जो है फ़ायदा है, एरियर आपका नुकसान है, ठीक है। अब आपने पैसा मंगाया कॉल्स का, ठीक है, आपके जितनी भी कॉल्स होंगी वो उसी हिसाब से जाएंगी। आप क्या एंट्री पोस्ट करोगे, share first call account debit. जब सेकंड कॉल मंगाओगे तो आप एंट्री करोगे share second call account debit. जब फाइनल कॉल मंगाओगे तो आप एंट्री करोगे share final call account debit to share capital account. ये पैसा किस में जा रहा है, share कैपिटल में जा रहा है, ठीक है। ये एंट्री ड्यू कर रहे हो, ठीक है। उसके बाद excess money application money is adjusted toward the call. अगर एप्लीकेशन का पैसा, अगर कोई ऐसा बंदा है जैसे एडजस्टमेंट के बाद भी, मतलब एप्लीकेशन के बाद आपने अलॉटमेंट करी, अलॉटमेंट में आपने एडजस्टमेंट कर लिया, एडजस्टमेंट के बाद भी उसका पैसा बच गया, तो वो आपका जो यहाँ पर एडजस्टमेंट कर लोगे share application account debit to first second और फाइनल कॉल, ठीक है। तो वो आप यहाँ पर एडजस्ट कर लोगे उसको। अगर कोई होता है तो सब में आप ये एंट्री पोस्ट नहीं करोगे। अगर आपका पैसा बचता है तो आप इसको एडजस्ट करोगे, नहीं बचता है तो आप इसको एडजस्टमेंट नहीं करोगे। When adjusting calls in advance toward the, जब आप उसको कॉल्स इन एडवांस को आप एडजस्ट करोगे, मतलब आपने पहले ही पैसा दे दिया था, ठीक है, आपने जो है वो हंड्रेड शेयर्स ने मेरा पैसा पहले ही दे दिया था, तो आप यहाँ पे करोगे calls in advance account debit to share first और फाइनल और सेकंड कॉल, मतलब कि, किस कॉल का पैसा दिया था तो वो आप यहाँ पर एडजस्ट कर लोगे। जब आपकी कॉल ड्यू हो गई तो वो, वो पैसा आपका वहाँ पर एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी हो गई। जब आपने उसको रिसीव करोगे तो आप एंट्री करोगे bank account debit to share first call, final call और सेकंड कॉल अकाउंट डेबिट, तो वो उसके हिसाब से आप यहाँ पर जो क्या कर लोगे उसको एडजस्टमेंट कर लोगे, ठीक है। आपने यहाँ पे एंट्री पोस्ट करी bank account debit to share first call, second call, final call account, तो उसके हिसाब से आप ये जो है वो यहाँ पर एडजस्टमेंट कर लोगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी जो वो इसमें आ जाएगी। आप देख लोगे कि भाई कौन कौन सी एडजस्टमेंट आपकी है इसमें और जो चीज़ें हैं उसके हिसाब से आपने फर्स्ट कॉल, फाइनल कॉल और इसके हिसाब से आप देख लोगे कि मतलब फर्स्ट कॉल है तो फर्स्ट कॉल की एंट्री करोगे, सेकंड कॉल है तो आप सेकंड कॉल की एंट्री करोगे और फाइनल कॉल है तो आप फाइनल कॉल के नाम से एंट्री करोगे, ठीक है। I hope ये चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी।
वो तो था आपका कैश के लिए कि मतलब कैश में सारी आपकी ट्रांजेक्शन हुई। अब ये हो सकता है कि आप जो है वो कैश के लिए ना करके अदर देन कैश करो, तो आप क्या करोगे, मतलब journal entry for the issue of share consideration other than cash, ठीक है। तो अदर देन कैश जब आप करोगे तो वहाँ पे उसके हिसाब से आप जो है अपनी अकाउंटिंग एडजस्टमेंट आप करोगे, तो आप देखोगे कि भाई कौन कौन सी ट्रीटमेंट आपकी यहाँ पर चल रही है, ठीक है। तो आपने क्या करा कि जब प्रॉपर्टी आपकी कोई थी, अब क्या हुआ, किसी से प्रॉपर्टी आपने ली, आपने जो वो शेयर्स दे दिए उसको, प्रॉपर्टी के बदले शेयर्स, ठीक है, कर सकते हैं आप, बिल्कुल कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या करा है कि asset account debit to vendor account, ठीक है, कि जितने भी मान लो मैंने कोई भी एसेट लिए, plant account debit to vendor account, ठीक है, furniture account debit to vendor account, जो भी हमने एसेट लिए वो यहाँ पर आप लिख दोगे, टू वेंडर अकाउंट आपका यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद when shares are the issue in exchange for the value of property, तो उसके बदले में हम क्या करेंगे, vendor account debit to share capital account. अगर उसको कोई डिस्काउंट दिया है, मतलब जैसे ये फिफ्टी थाउजेंड के थी, फोर्टी थाउजेंड के हमने शेयर दे दी, दस हज़ार का उसको डिस्काउंट दे दिया, ठीक है, तो वो आपका जो है वो ये चीज़ आपकी आ गई, ठीक है। Vendor account debit to discount on share issue, अगर कोई प्रीमियम पे गया है तो आपका प्रीमियम जो वो इस पे आ जाएगा क्रेडिट, और डिस्काउंट है तो डेबिट, डिस्काउंट से डेबिट और प्रीमियम से क्रेडिट, ठीक है। तो ये चीज़ D for discount, D for debit, ये चीज़ ध्यान रखना। मोस्टली डिस्काउंट जो होता है वो आपका डेबिट होता है, और प्रीमियम जो होता है वो एडिशनल होता है, प्रीमियम से आपका जो प्लस होता है, तो प्रीमियम आपका एड-, एडिशन में जाएगा, तो प्रीमियम आपका क्रेडिट में जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाएगी। तो आपने क्या एंट्री पोस्ट करी, asset account debit to vendor account, asset account debit to vendor account, पहली एंट्री। फिर उसके बाद vendor account debit to vendor account debit to share capital, ठीक है। अगर प्रीमियम है तो टू सिक्योरिटी प्रीमियम, और अगर डिस्काउंट है तो discount on issue account debit, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप क्या करोगे, ये सारी एडजस्टमेंट जो वो अपनी देख लोगे कि भाई किस किस का कितना कितना शेयर हमारा रहता है, किसका शेयर आपने डेबिट करा, किसका शेयर आपने क्रेडिट करा, तो उसके हिसाब से आप ये एडजस्टमेंट यहाँ पे देख लोगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाती है, ठीक है, ओके। अब हम बात करेंगे, चलो मान लो ये चीज़ आपने कर ली, अब दिक्कत आती है हमारी फोरफीचर की। अब ये फोरफीचर समझो, फोरफीचर होता क्या है?
कंपनी ने मंगाया आपसे पैसा, कंपनी ने बोला कि भैया हमारी अलॉटमेंट का पैसा दो, हमारी अलॉटमेंट का पैसा दो। एप्लीकेशन तो आप दोगे ही दोगे, एप्लीकेशन में तो आप डिफॉल्ट कर ही नहीं सकते। एप्लीकेशन में डिफॉल्ट कर रहा था मतलब आपका आगे का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब इसमें होता क्या है कि कंपनी मान लो कितने अगर मान लो अंडर सब्सक्रिप्शन होती है तो कंपनी क्या करती है, मान लो ओवर सब्सक्रिप्शन में तो आपने ये कर दिया, प्रो राटा अलॉटमेंट कर दिया, प्रो राटा के हिसाब से क्वेश्चन कर दिया। लेकिन दिक्कत कहाँ आती है, दिक्कत आती है तब जब आपका अंडर सब्सक्रिप्शन रहता है। तो अंडर सब्सक्रिप्शन में जैसे मान लो उसमें क्या है कि अगर 90% तक share आपके सब्सक्राइब्ड हैं तो कंपनी उसको आगे इशू इशू करेगी, अदरवाइज क्या कर देगी, उस डील को कंपनी कैंसिल कर देगी, बोल देगी मतलब इससे अगर 90% से कम है तो as per the companies act company उसको आगे फर्निश नहीं करेगी, उसको कंटिन्यू नहीं करेगी, वो चीज़ें जो आपकी कैंसिल हो जाती हैं, जिस जिसका पैसा है उसको कंपनी वापस कर देगी या आगे एडजस्ट कर देगी उसको, ठीक है। तो यहाँ पर फोरफीचर का मतलब ये होता है कि जैसे मान लो कॉल्स इन एडवांस में तो आपने एडवांस में पैसा दे दिया तो वो आपकी एडजस्ट हो गई। अब दिक्कत आती है जिन लोगों ने पैसा नहीं दिया उनका कंपनी क्या करेगी, भाई कंपनी ने एप्लीकेशन मंगाया, आपने एप्लीकेशन दे दिया, कंपनी ने अलॉटमेंट मंगाया, आपने नहीं दिया, ठीक है, कंपनी कुछ टाइम के लिए वेट करेगी। कंपनी ने क्या करा, फर्स्ट कॉल मंगा ली, आपने नहीं दी। अब कंपनी क्या करेगी, उसको जो है कंपनी का एक डिसीजन होता है, कंपनी बोलते हैं भैया इनके जो शेयर्स हैं, मैनेजमेंट जो है ये डिसाइड करेगी कि भैया जो इनके शेयर्स हैं उनको क्या कर लो आप, फॉरफिट कर लो। फॉरफिट करना मतलब जब्त कर लेना, जितने भी शेयर्स जो आपने इशू करे थे वहां पर उनको कंपनी क्या कर लेगी, जब्त कर लेगी। अब वो जो share कंपनी ने जब्त कर लिए उनको बोलते हैं forfiture of share, ठीक है। तो forfeiture of share is refer to the situation when the allotted share are cancel by the issuing of the company due to non payment of the subscription amount as per the requested और issue of the companies from the share holder, ठीक है। तो या तो कंपनी बोलते हैं कि भैया हम उसको जब जब्त कर लेंगे, या आप कहते हो कि भैया हम आगे की पेमेंट आपकी नहीं कर पाएंगे, तो जितना अमाउंट आपने दिया था वो आपका अमाउंट क्या हो जाएगा, जब्त हो जाएगा और आपकी जो आगे की डीलिंग है वो कैंसिल हो जाएंगी, ठीक है। तो उसके हिसाब से एक कंपनी जो कंपनी की पॉलिसी होती है कि भाई इतने डेट तक आपने पैसा दे दिया तो ठीक है, अगर नहीं दिया तो वो आपका क्या बन जाएगा, वो जो शेयर्स हैं वो आपके जब्त हो जाएंगे, ठीक है। In the event of forfeiture of share the share holder lose the right and interest being the share holder and cease to be the member of the organisation, ठीक है। तो जो आपने पैसा दिया था वो पैसा आपका जब्त हो जाएगा और आपकी आगे की जो मेंबरशिप है वो क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। As per the rules and regulations company की ये चीज़ें थी, ये पॉलिसी थी जो कि आपने नहीं फुलफिल करी है, तो इस सिचुएशन में आप क्या करोगे, आपने जो भी पेमेंट करी थी वो पेमेंट आपकी क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी, वो पेमेंट आपकी जब्त हो जाएगी और आगे आपकी जो मेंबरशिप है वो कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। All the entry associated with the forfeited stock apart from these associated with the premium, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप क्या करोगे, share capital account is debited with the amount called up, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग आगे डिस्कस करेंगे अभी।
ठीक है, तो यहाँ पर पहले आप जनरल एंट्री देखो कि भाई जनरल एंट्री क्या क्या रहेंगी। ठीक है, तो इसमें आप क्या करोगे, share capital account debit, company ने जितना जो पैसा है, जितना कंपनी ने कॉल्ड अप कर लिया है वो सारा आपका यहाँ पे आ जाएगा। कंपनी अगर एंड में कर रही है तो वो सारा आपका इसमें आ जाएगा एंड में, जितना उसका जो भी पैसा है सारा। अगर पैसा कंपनी ने, कई बार क्या होता है कि कंपनी बीच में वो कर देती है, एक कॉल नहीं दी इनके share फोरफिट कर लो, दो कॉल नहीं दी इनके share फोरफिट कर लो। ठीक है, तो कंपनी की पॉलिसी होती है कि भाई कंपनी ने कितना पैसा वो करा है। ठीक है, अगर आपने सिक्योरिटी प्रीमियम भी अगर आपने नहीं दिया है तो वो आप सिक्योरिटी प्रीमियम यहाँ पे वो कर दोगे, सिक्योरिटी प्रीमियम को आप डेबिट कर दोगे क्योंकि वो कंपनी के लिए नुकसान है। ठीक है, टू शेयर अलॉटमेंट, अगर आपने जो जो पैसा देखो, जो जो पैसा आपने नहीं दिया, ठीक है, जो पैसा आपने दे दिया वो तो चला जाएगा share forfeiture अकाउंट में, टू share forfeiture अकाउंट। ठीक है, जो पैसा आपका जब्त हो गया वो share forfeiture अकाउंट। ठीक है, जो जो पैसा आपने नहीं दिया वो आपका यहाँ चला जाएगा share allotment account, share call account, मतलब फर्स्ट कॉल है तो फर्स्ट कॉल, फाइनल कॉल है तो फाइनल कॉल। जिस जो पैसा आपने नहीं दिया वो आपके कॉल्स के नाम से जाएगा या अलॉटमेंट के नाम से जाएगा, मतलब जिस चीज़ का आपने पैसा नहीं दिया वो आपका इसके नाम से जाएगा। To discount on issue of the share account if share are the issued at discount, अगर आपका डिस्काउंट पे वो था, आपने पैसा वो नहीं दिया तो वो आपका यहाँ पर आ जाएगा। अगर आपने सिक्योरिटी प्रीमियम नहीं दिया तो वो आपका सिक्योरिटी प्रीमियम आपका डेबिट हो जाएगा। ठीक है, तो ये इस तरीके से कंपनी जो यहाँ पर ये चीज़ें कर लेगी। इसके कुछ क्वेश्चन करेंगे तो ये चीज़ें और अच्छे से समझ आएंगी। ठीक है, तो आपको सिंपल सी एंट्री क्या करनी है, share share capital account debit, share capital account debit, premium account debit, ठीक है, टू share forfeiture, ठीक है, और टू जो भी पैसा आपने नहीं दिया है वो, ठीक है, अगर डिस्काउंट है तो डिस्काउंट, और अगर आपका जो फर्स्ट कॉल नहीं दी आपने, फाइनल कॉल नहीं दी, जो भी पैसा नहीं दिया आपने वो उनकी कॉल के नाम से आ जाएगा, तो उसके हिसाब से यहाँ पर ये चीज़ें एंट्री कर दोगे। ठीक है, अब कंपनी फॉरफिट करने के बाद करेगी क्या, इनको री इशू कर देगी, किसको, किसी दूसरे पर्सन को। कंपनी बोलेगी भाई इतना share हमारा था, इसका हमने फॉरफिट कर लिया, इसको वो कर दिया। अब जैसे इसको आप ऐसे समझो कि जैसे मान लो आपने कोई कार खरीदी ईएमआई पे आप उसकी ईएमआई नहीं दे पाए, तो आपने उसने क्या करा कि ईएमआई आप नहीं दे पाए, तो एक तो जो आपका पैसा था वो पैसा आपका जब्त हो गया, केस चला, ठीक है, आपकी गाड़ी सीज हो गई। गाड़ी सीज करने के बाद कंपनी क्या करेगी, किसी और पर्सन को बेच देगी, अपने पैसे की रिकवरी कर लेगी। तो ऐसे ही कंपनी क्या करती है, कंपनी ने आपके शेयर फोरफिट कर लिए, कंपनी ने बोला as per the policy we are forfeiting your share, मतलब आपका जो अमाउंट है वो जब्त किया जा रहा है, and your membership is liable to cancel, मतलब आपकी जो मेंबरशिप है वो कैंसिल कर रहे हैं, and cease you are not a member after this particular date, ठीक है, ये चीज़ आपके मेंशन हो गई, ठीक है। अब कंपनी क्या करेगी, किसी दूसरे पर्सन को ये जो शेयर है वो रीइशू कर देगी। जब रीइशू करेगी तो वहां पर जो है ये चीज आपकी इसमें आएगी, ये एंट्री पोस्ट करोगे आप। क्या एंट्री पोस्ट करोगे उस टाइम पे, आप एंट्री पोस्ट करोगे bank account debit, bank account debit to share capital account, share. देखो नॉर्मल एंट्री तो आपकी यही रहती है, ठीक है, लेकिन अगर आपको प्रीमियम मिल गया उसमें आपने प्रीमियम पे इशू कर दिए तो आप यहां पर लिख दोगे प्रीमियम टू सिक्योरिटी प्रीमियम। अगर आपने डिस्काउंट पे करे हैं तो यहां पर लिखोगे आप डिस्काउंट, ठीक है, और यहां पर लिखोगे forfiture of share account, मतलब जो आपने रीइशू, मतलब अगर आपने डिस्काउंट पे करे हैं तो वो आपका इस पे आ जाएगा। अगर ओरिजिनली डिस्काउंट पे इशू थे तो वो आपका डिस्काउंट इस पे आ जाएगा, अगर आपने उसके बाद भी डिस्काउंट दिया है तो वो आपका फोरफीचर अकाउंट से आ जाएगा। फोरफीचर अकाउंट ये वही वाला है जो आपने पहले वाले जो अमाउंट फोरफिट किया था उसमें से आप यहाँ पर जो क्या कर लोगे, डेबिट कर दोगे, ठीक है, उस पैसे को आप यहाँ पर यूटिलाइज कर लोगे, ठीक है। ये चीज़ समझ आ गई आपको। मतलब पहले आपने क्या करा, bank account debit to share capital account, normal entry आपकी यही होती है, bank account debit to share capital account. आपने जितने में इशू कर दिया उतने में जितना पैसा मिल गया आपको उसके हिसाब से आप इसमें एंट्री पोस्ट कर लोगे। बाकी जो पैसा बचा अगर आपने प्री, प्रीमियम पे किया है तो टू सिक्योरिटी प्रीमियम, अगर आपने जो है वो डिस्काउंट पे किया है तो आपका discount on forfeiture of share, discount forfeiture share, forfeiture account debit, ठीक है, वो आपका जितना भी डिस्काउंट का अमाउंट है वो फोरफीचर उसमें आ जाएगा, ठीक है। अगर वो ओरिजिनली इशू डिस्काउंट पे थे तो discount on issue of the share जो आपने उस टाइम पे नहीं दिया था, ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाएगी। अब जैसे क्वेश्चन करते हैं तो ये चीज़ें और अच्छे समझ आएंगे, ठीक है। देखो, अच्छा इससे पहले क्वेश्चन करें हम, एक चीज़ मैं और आपको बता देता हूँ। जैसे मान लो आपने जो है फोरफीचर यहाँ पर करा, ये पैसा आपका फोरफिट कर लिया आपने, मान लो यहाँ पे फाइव थाउजेंड रुपीज़ आपके आए जो आपने फोरफिट कर लिए, यहाँ पे आपने यूज कर लिए थ्री थाउजेंड, ठीक है, वहाँ पे आपने जो वो क्रेडिट करा, जो आपके आए वो आपका प्रॉफिट था। यहाँ पे ये नुकसान हो गया आपका थ्री थाउजेंड का, वो आपने यहाँ पर कर दिए। बाकी जो अमाउंट बचा उसका क्या किया आपने, वो अकाउंट, वो अमाउंट आपका जाएगा capital reserve में। ठीक है, ये चीज जो वो आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, share forfeiture account debit to capital reserve account. वो जो पैसा आपका बचा वो आप किसमें ट्रांसफर कर दोगे, capital reserve में ट्रांसफर कर दोगे। ठीक है, तो ये चीज आपकी इसमें आ जाएगी। तो ये चीज हम देखते हैं जरा एक बार। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, a limited company forfeit 300 equity share of rupees 10 fully called up, मतलब सारा पैसा कंपनी ने मंगा लिया, तो इसमें जो वो वाला झंझट नहीं है आपका, दस रुपए के दस रुपए कंपनी ने मंगा लिए। Held by the mister X for the non payment of the final call for each, however the application money. यहाँ पर कंपनी ने 300 जो share हैं वो फोरफिट करे हैं, जो कि किसके, मिस्टर एक्स के थे। Non payment of final call of rupees four each, मतलब चार रुपए की उसने फाइनल कॉल जो वो नहीं दी है। ठीक है, however he paid the application money of two per share and allotment money of four per share, मतलब उसने दो रुपए दे दिए थे एप्लीकेशन के और चार रुपए दे दिए थे उसने अलॉटमेंट के। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। The share were issued at par given the general entry of the forfeiture. आपको क्या करना है कि आपको जो है क्वेश्चन में एंट्री नहीं पूछेगा आपसे, क्वेश्चन में क्या पूछेगा, क्वेश्चन में पूछेगा फोरफीचर में कितना अमाउंट जाएगा। ठीक है, तो इसमें आप नॉर्मल एंट्री क्या करोगे, share capital account debit, share capital account debit to share forfeiture account, to share forfeiture account to, ठीक है, जो पैसा दे दिया, और बाकी इसने किस चीज का पैसा नहीं दिया, फाइनल कॉल का पैसा नहीं दिया, to final call account, share final call account. ठीक है, अब देखो यहाँ पर उसने कंपनी ने कितने 300 share थे उसके, दस रुपए के हिसाब से पैसा कंपनी ने मंगा लिया, ये कितना हो गया 3000। ठीक है, उसने दे कितना कितना दिया, टू और फोर, यानी उसने सिक्स रुपीज के हिसाब से अपने दे दिए, तो फोरफीचर में कितना पैसा जाएगा, थ्री हंड्रेड इंटू में सिक्स, तो ये हो गया एटीन हंड्रेड। ठीक है, बाकी पैसा आपका उसका बचा कितना, फोर रुपीज के हिसाब से। ठीक है, तो फोर रुपीज के हिसाब, हिसाब से उसने पेमेंट नहीं करी, तो थ्री हंड्रेड इंटू में फोर, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेल्व हंड्रेड। ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इसने यहाँ पे एंट्री पोस्ट कर रखी है। तो share capital account debit, दस रुपये के हिसाब से उसने पैसा मंगा लिया, ठीक है, थ्री थाउजेंड हो गए। Share final call account यानी जो उसने नहीं दिया थ्री हंड्रेड फोर रुपये की, फोर रुपीज़ के हिसाब से, ठीक है, तो ये हो गया ट्वेल्व हंड्रेड। और आपका जो फोरफीचर है वो आपका इतना था, बाकी वो नॉन, बाकी जो चीज़ें हैं वो ऑलरेडी सेटलमेंट कर चुका है। ठीक है, एप्लीकेशन दे दिया उसने और आपका अलॉटमेंट मनी दे दी, बट उसने जो फाइनल कॉल है वो उसने नहीं दी।
ठीक है, तो उसने ये चीज़ें आपकी बताई दी थी, क्योंकि ये पार का बता दिया है तो प्रीमियम वाला कोई डिस्काउंट चक्कर आपका है ही नहीं। ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। X limited forfeit two hundred equity share of rupees ten each, eight rupees called up है, आठ रुपये मंगाए, दो रुपये उसने नहीं मंगाए हैं। ठीक है, for the non payment of first call at the two rupees each, application money उसने दो रुपये दे दिए हैं पर share, allotment money four rupees उसने दे दिए हैं, the share मतलब जो है कंपनी के उस पर थे। ठीक है, तो इसमें क्या है, कुछ नहीं है। उसके पास कितने शेयर थे, दो रुपये के हिसाब से, तो कंपनी ने कितना पैसा मंगा लिया है, टू हंड्रेड इंटू में एट, तो ये आपका सिक्सटीन हंड्रेड आपका यहाँ पर हो गया। कितना पैसा उसने नहीं दिया है, दो रुपये के हिसाब से उसने फर्स्ट कॉल नहीं दिया, तो यहाँ पर आ जाएगा फर्स्ट कॉल से इन एरियर या फर्स्ट कॉल अकाउंट डेबिट। ठीक है, first call to share final call, यहाँ पे फर्स्ट कॉल कर लेना। ठीक है, अभी फाइनल कॉल कंपनी ने नहीं मंगाई है, तो दो रुपये के हिसाब से इसने यहाँ पर एंट्री कर दी, कितना हो गया फोर हंड्रेड, फोर फीट कितना हो गया दो रुपये और आपके चार रुपये, तो ये अमाउंट आपका कितना हो गया फोर फीट हो गया। या अमाउंट ये आपको नहीं समझ आ रहा तो एट, एट रुपीज़ में से टू रुपीज़ माइनस कर दो तो बचा आपका कितना सिक्स रुपीज़। तो सिक्स रुपीज़ के हिसाब से आप यहाँ पर एंट्री पोस्ट कर दो। आप ये ध्यान रखना जो इसका डेबिट अमाउंट है और जो इसका क्रेडिट अमाउंट है ये हमेशा बराबर आना चाहिए। अगर बराबर नहीं आ रहा तो आपकी एडजस्टमेंट जो वो गड़बड़ी है। और यहाँ पर हमेशा कॉल्ड अप अमाउंट आएगा, अगर आप दस रुपये के हिसाब से वो कर लोगे ये एंट्री तो इसमें आपका आंसर ही मैच नहीं करेगा, क्योंकि दो रुपये तो कंपनी ने भी मंगाए ही नहीं है। जो दो रुपये मंगाए नहीं है वो तो बाद में देखे जाएंगे ना कंपनी क्या करेगी उनका। ठीक है, तो ये चीज़ आपकी इसमें आ जाती है। Next, J N G forfeit two hundred equity share of rupees ten fully called up, सारा पैसा मंगा लिया कंपनी ने। ठीक है, non payment of final call at the rate two per share, दो रुपये उसने फाइनल कॉल के नहीं दिए तो फाइनल कॉल के दो रुपये के हिसाब से लिख लो, टू हंड्रेड इंटू में टू। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तो फोर हंड्रेड हो गए। उसने कितना कितना पैसा दे दिया, application and first call and final application allotment, application के दो रुपये, अलॉटमेंट के तीन रुपये और आपके फर्स्ट कॉल के दो रुपये, तीन और दो पाँच और दो सात, सात रुपये के हिसाब से ये उसका शेयर फोरफिट हो गए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और उसके बाद उसने ये चीज़ें यहाँ पर कर दी। अच्छा, उसने बोल दिया कि share were originally issued at discount of ten percent, तो टेन परसेंट का डिस्काउंट आप यहाँ पर वो कर लो, या तो आप एक काम करो शेयर कैपिटल के हिसाब से यहाँ पे दस रुपये कर दो और यहाँ पर लिख दो discount on issue of share. ठीक है, एक रुपये के हिसाब से यहाँ पे डाल दो। ठीक है, या आप नौ रुपये के हिसाब से वो करोगे, डिस्काउंट आप माइनस कर दोगे, क्योंकि डिस्काउंट तो ऑलरेडी वो पे कर चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है डिस्काउंट वाला इस सिस्टम ना करके आप जो वो नाइन रुपीज़ के हिसाब से ही एंट्री पोस्ट करोगे, क्योंकि नौ रुपये का ही शेयर था, सारा पैसा उसने कंपनी ने मंगा लिया, एक रुपये तो उसका डिस्काउंट था।
ठीक है, तो यहाँ पर उसके हिसाब से 1800, 400 और आपका 1400, तो उसके हिसाब से आप यहाँ पर जो एंट्री है वो पोस्ट कर दोगे। ठीक है, अब एक क्वेश्चन करते हैं जिसमें आपका अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तो क्या कहता है कि M N limited issue 1 lakh share of the face value of rupees 10 each. मतलब कंपनी ने कितने share इशू करे, 1 लाख share इशू करे, और हर share की वैल्यू कितनी थी आपकी, 10 रुपये थी, जो कि प्रीमियम पे इशू हुए हैं। तो 10 रुपये का share आपका 12 रुपये में इशू होगा। ठीक है, तो इसमें आपकी कोई दिक्कत नहीं है। तो अब ये कहता है कि ये पैसा मंगाया कितना कितना है, एप्लीकेशन पे आपके 3 रुपये, अलॉटमेंट पे 6 रुपये, यानी आपका जो है जो 6 रुपये हैं वो आपके कैसे बने हैं, 2 रुपये के हिसाब से, यानी 4 प्लस 2, तो 2 रुपये के हिसाब से आपके ये बने हैं। फर्स्ट एंड फाइनल कॉल जो बैलेंस ड्यू आपका रह गया वो आपका इसमें आ गया, यानी 6 और 3 कितने हो गए, 9, और बाकी जो बचा आपका फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे उसने मंगा लिया। कितने बचे, 3 रुपये बचे आपके, 6 और 3 9 रुपये तो उसने कंपनी ने मंगा ही लिए। ठीक है, और बाकी जो पैसा बचा आपका वो उसमें आ जाएगा। ठीक है, 12 रुपये का share आपका था, 12 में से 9 रुपये माइनस कर दो, 3 रुपये आ जाएगा। अब क्या कहता है, company received a full subscription, company ने सारा पैसा जो वो कंपनी को रिसीव हो गया, except a share holder having 1000 share fails to pay the allotment and call money. उसने सिर्फ एप्लीकेशन मनी दी है, अलॉटमेंट और कॉल मनी उसने नहीं दी। ठीक है, until the due date of payment, जब तक उसकी ड्यू डेट आई तब तक उसने जो उसको ड्यू डेट तक उसने पेमेंट अपनी नहीं करी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। Consequently the company forfeit the share, company ने बोला कि भैया हम आपके share क्या कर लेंगे, फोरफिट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। Later reissued the share to be for the 11 rupees, company ने क्या करा कि 10 रुपए वाले जो थे वो आपके क्या कर दिए, 11 रुपए पे उसको रीइशू कर दिए, ये भी प्रीमियम पे आपके वो कर दिए। ठीक है, share fully paid up and pass the necessary general entry in the books of M N limited. Question समझ आ गया? ठीक, तो हम सबसे पहले एंट्री पास करेंगे। देखो बाकी सब चीज़ों पे हम नहीं जा रहे हैं कि एप्लीकेशन मनी, अलॉटमेंट मनी, इन सब चीज़ों के एंट्री पे हम नहीं जा रहे हैं, हम सीधे मुद्दे की बात पे आ रहे हैं। ठीक है, क्या कह रहा है, share application money, share capital account debit, कितना पैसा था, 10,000 रुपीज।
Security premium account debit two thousand rupees. ये सिक्योरिटी प्रीमियम क्यों आया? देखो क्यों आया, क्या उसने बोला कि भाई आपका जो है उसने जो है वो अलॉटमेंट मनी उसने नहीं दी है। जब अलॉटमेंट मनी नहीं दी तो उसने आपका जो है उसका प्रीमियम भी नहीं दिया। जब अलॉटमेंट मनी नहीं दी उसने तो उसने प्रीमियम भी आपका नहीं दिया। जब प्रीमियम नहीं दिया तो आप इसको क्या करोगे, डेबिट करोगे, क्योंकि उसने क्या कर दिया आपका नुकसान। वन थाउजेंड रुपीज के हिसाब से टू थाउजेंड तो आपका ये हो गया, क्योंकि इतना पैसा आपका आना था। दिया क्या क्या है आपने फोर फीचर के हिसाब से तीन रुपए उसने दे दिए, क्योंकि सिर्फ उसने एप्लीकेशन मनी दी थी तीन रुपए के हिसाब से, ठीक है। तो थ्री थाउजेंड आपके ये हो गए। कितना पैसा नहीं दिया, तीन रुपए के हिसाब से थ्री थाउजेंड आपके ये हो गए। बैलेंस अमाउंट कितना बचा, टेन थाउजेंड और टू कितना होगा, ट्वेल्व थाउजेंड। इसमें से आप सिक्स थाउजेंड माइनस कर दो तो ये बचा आपका, ठीक है। और वैसे भी आप देखोगे तो अलॉटमेंट का कितना पैसा था आपका, सिक्स रुपीज से, तो अलॉटमेंट का पैसा आपका यहाँ पर आ गया, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल का पैसा आपने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। तो ये चीज आपकी इसमें आ जाएगी। अच्छा, उसके बाद जब ये share री इशू करे, जब री इशू की एंट्री पोस्ट करेगा तो वो क्या करेगा, bank account debit to share capital account to security premium account. तो बैंक अकाउंट डेबिट में आपने क्या करा कि वो जो थे वो कितने में इशू कर दिए, ग्यारह रुपए के हिसाब से इशू कर दिए, वन थाउजेंड इंटू में इलेवन, कितना हो गया eleven thousand. Share capital shares कितने के थे, टेन थाउजेंड के, और सिक्योरिटी प्रीमियम कितना आ गया आपका, वन थाउजेंड आ गया। ये वन थाउजेंड रुपीज जो एक्स्ट्रा आए हैं वो किस चीज़ के आए हैं आपके, सिक्योरिटी प्रीमियम के आए हैं, ठीक है। टेन थाउजेंड के share थे, इलेवन थाउजेंड पे आपके इशू कर दिए तो वो आपका जो है वन थाउजेंड आपका सिक्योरिटी प्रीमियम हो गया। तो टोटल आपका अमाउंट कितना हो गया, इलेवन थाउजेंड, ठीक है। अब आपका जो अमाउंट आपका बचा, जैसे आपको मैं आपको बताता हूँ कि इसमें यहाँ पर कोई डिस्काउंट तो आपका हुआ नहीं है, तो इसमें आपने जो share forfeiture वाला जो अमाउंट था, ये वाला जो पैसा है, ये पैसा आप क्या करोगे, ये पैसा आप ट्रांसफर कर दोगे किसके अकाउंट में, capital reserve के अकाउंट में। तो यहाँ पे एक एंट्री पोस्ट करोगे, share forfeiture account debit to capital reserve account. कई बार क्वेश्चन में यही पूछता है कि आप जरा कैलकुलेट करके बताइए कि capital reserve कितना जाएगा। अगर ये हो सकता है कि वो डिस्काउंट पे इसको री इशू करते, ठीक है, और वो दस रुपए का share जो वो आठ रुपए में री इशू करते तो दो रुपए आपके डिस्काउंट में चले जाते, तो इसमें आपका टू थाउजेंड रुपीज के हिसाब से वहां पर लॉस हो जाता। तो थ्री थाउजेंड में से टू थाउजेंड आपके वहां पे माइनस हो जाते, तो बचता आपका वन थाउजेंड रुपीज। तो वन थाउजेंड आपके जो किसमें चले जाते, share forfeiture में चले जाते, ठीक है। तो ये चीज जो वो आपकी इसमें आ जाएगी।
ओके, एक क्वेश्चन है आपका, Verma limited issue twenty thousand equity share of rupees ten each at a premium of two per share, ठीक है। Twenty thousand equity share issue करे, दो रुपीज पर, पर के हिसाब से, पर share के हिसाब से इसका प्रीमियम था। The amount is payable four per share on the application, ठीक है, five per share on the allotment and three per share on the first and final call, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, फोर और फाइव और आपका जो थ्री है ये हो गया, ठीक है, बारह रुपये हो गए आपके। The company allow hundred share to mister Saksham if the fail to pay the allotment money and his subsequent call, उसने अलॉटमेंट मनी दी नहीं और आपकी ये बाकी कॉल नहीं दी, ठीक है, कंपनी ने उसके जो share हैं वो क्या कर लिए, फॉरफिट कर लिए। इजी क्वेश्चन है आपका। इसने क्या करा, सिक्योर आपका जो है वो share कैपिटल अकाउंट डेबिट दस रुपये के हिसाब से था, वन थाउजेंड, सिक्योरिटी प्रीमियम दो रुपये के हिसाब से था, नहीं दिया, ठीक है, फोर फीचर कर लिए चार रुपये के हिसाब से जो उसने दे दिया था, और अलॉटमेंट मनी उसने नहीं दी, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल उसने नहीं दिया, ठीक है। तो उसने जब एंट्री पोस्ट करी तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, जो हंड्रेड share थे वो आपने क्या कर लिए, फोरफिट कर लिए, और फोरफिट करने के बाद ये जो कॉल थी वो आपने क्या कर ली, ट्रांसफर कर दी। जब कॉल आपने ट्रांसफर कर दी तो उसके हिसाब से आप जो share हैं उनको फोरफिट कर लोगे, ठीक है। जब फोरफिट कर लिए तो उसके हिसाब से आप अपने यहाँ पर एंट्री जो वो उनको पोस्ट कर लोगे, ठीक है। So thank you guys for watching this video and I hope ये जो कॉन्सेप्ट है आपका capital रिजर्व का और जो बेसिक एंट्री का कॉन्सेप्ट है ये आपका क्लियर हो गया होगा। इसमें हम लोगों ने आपका डिस्काउंट है तो कैसे एंट्री पोस्ट करेंगे, अगर हम प्रीमियम है तो कैसे एंट्री पोस्ट करेंगे, और आपका जो पार है तो कैसे एंट्री पोस्ट करेंगे, ओवर सब्सक्रिप्शन है तो हम क्या करेंगे, अंडर सब्सक्रिप्शन है तो हम क्या करेंगे, उसकी बेसिक बेसिक एंट्री मैंने आपको बता दी है। इसके जो बेसिक बेसिक क्वेश्चन है वो मैंने आपको बता दिए हैं। इसके कुछ क्वेश्चन और दूंगा मैं आपको प्रैक्टिस करने के लिए ताकि आपके जो कॉन्सेप्ट हैं वो आपके क्लियर हो सके, ठीक है। कुछ क्वेश्चन और मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा आपको। तो थैंक यू गाइस एंड जल्द ही मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारा टॉपिक क्या रहेगा, liquidation, merger and acquisition. This is also a very important topic, ठीक है। इसमें से थ्योरी आती है आपके, प्रैक्टिकल आपका नहीं आता है, ठीक है। तो लिक्विडेशन, मर्जर और एक्विजिशन ये वाला जो कॉन्सेप्ट है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद लास्ट में, लास्ट तक वीडियो में बने रहने के लिए। एंड uh, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप ज़रा comment सेक्शन में बताइए, और उसमें अगर आपकी कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट है तो आप ज़रा comment सेक्शन में टाइप कीजिए। वीडियो कैसी लगी ये भी आप ज़रा comment सेक्शन में बताइए। और हमारे चैनल को लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड सर्कल के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को share करें। Okay, thank you guys.